इस वीडियो में हमारे पास एक क्वेश्चन है cos raise to the power four two x, इसे हमने इंटीग्रेट करना है। तो एज ऑलवेज पहला step, let I equals to cos power four two x d x. तो बिकॉज आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉस की पावर फोर है और हमारे पास ऐसा कोई भी डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं होता है जिसमें हम कॉस की पावर फोर हो या थ्री हो या टू हो उसको डायरेक्ट इंटीग्रेट कर सकें। सिंगल पावर इंटीग्रेट कर सकते हैं हम, कॉस हो या साइन हो। तो अब हमें करना क्या है, इसको हमें कन्वर्ट करना है सिंगल पावर में। तो कैसे करते हैं, देखो हमें जब पावर को रिड्यूस करना होता है कॉस या साइन को, तो कॉस टू एक्स का फॉर्मूला बहुत काम आता है। कॉस टू एक्स होता है two cos square x minus one, दूसरा one minus two sine square x भी होता है अगर आपको साइन की पावर को रिड्यूस करना है। यहाँ पे हमारे पास कॉस की पावर फोर है, इसकी पावर को हमें रिड्यूस करके सिंगल पावर में लेके आना है, इसलिए हम ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो आई I am sure आपको ही पता होगा। तो अब आप देखो अगर हम इसको इस तरफ लेके चले जाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, two cos square x equals to one plus cos two x, और कॉस स्क्वायर एक्स हो जाएगा one upon two one plus cos two x. तो हम ये अप्लाई करने वाले हैं यहाँ पे। तो बिकॉज यहाँ पे पावर फोर है तो सबसे पहले हम इसको इस तरह से लिखेंगे कॉस स्क्वायर टू एक्स और इसकी पावर टू डी एक्स। अब इसको हम लिखेंगे इस फॉर्म में, तो ये हो जाएगा half one plus cos four x, ये ध्यान रखना, और इसकी पावर हो जाएगी टू डी एक्स। देखो हमने किया क्या, आप नोटिस करो जो भी एंगल यहाँ पर ये होता है वो डबल हो जाता है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपने देखा ये टू एक्स एंगल है तो ये डबल हो जाएगा, फोर एक्स बन जाएगा ये एंगल। तो ये ओपन करते हैं, इसका स्क्वायर किया तो वन अपॉइंट टू का स्क्वायर वन अपॉइंट फोर होता है, उसको बाहर ही लिख देते हैं, और ये फिर अंदर है a square plus two a b plus b square. Okay, तो यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन और इसका इंटीग्रेशन तो अब हो जाएगा आराम से, लेकिन यहाँ पे फिर से स्क्वायर है तो फिर से सेम यही अप्लाई करते हैं, और ये हो जाएगा one upon four integration one plus two cos four x plus half one plus cos eight x. तो फिर से हमने वही आइडेंटिटी हमने यहाँ पे अप्लाई की है। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, वन अपॉन फोर, तो ये वन है और ये हाफ है तो ये थ्री अपॉन टू हो जाएगा, two cos फोर एक्स और हाफ का इसमें मल्टीप्लाई होगा तो ये ऐसा हो जाएगा। तो आई I am sure आपको ये समझ आ गया होगा। और अब हम फाइनली इसको इंटीग्रेट करेंगे। One upon four three upon two x plus ये हो जाएगा टू तो एज इट इज़ आएगा, साइन फोर एक्स अपॉन इसको डिफ्रेंशिएट करके उससे डिवाइड कर देते हैं, फिर ये one upon two as it is है और यहाँ पर ये हो जाएगा साइन एट एक्स और इसको डिफ्रेंशिएट करके उससे डिवाइड कर देंगे हम एट प्लस सी। और यहाँ पे हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं इसका अंदर, तो ये हो जाएगा three upon eight x plus ये टू से कटा दो दूनी चार, तो one upon eight sine four x plus और ये हुआ आठ दूनी सोलह, सोलह चौको चौंसठ, one upon sixty four sine eight x plus c. ये हमारा फाइनल आंसर है। आई होप आपको ये सोल्यूशन अच्छे से समझ आया होगा।